Hello everybody, welcome to Quant Study. मैं मुजस्सिम अख्तर आपका JKSSB class IV का प्रिपरेशन करवा रहा था। ऑलरेडी हमने इसमें जो है इतने सारे टॉपिक्स कंप्लीट कर दिए हैं, मतलब हमने जो है ये सारे टॉपिक्स कंप्लीट करे हैं। कौन-कौन सा? Article, synonyms, antonyms, prepositions, verbs, reading comprehension, determiners, spellings. आज हम सेंटेंसेस करेंगे। सेंटेंसेस हम दो पार्ट्स में करेंगे, एक आज और एक जब नेक्स्ट वीडियो आएगी तब। तो हमारा जो है सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, जो कि हमारा ट्वेंटी मार्क्स का था, हमने शुरू किया था एक मंथ पहले, तो अभी हमारा जो है कंप्लीट हो जाएगा सिलेबस। तो हम शुरू करते हैं सेंटेंस के साथ। तो सबसे पहले सेंटेंस के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि सेंटेंस होता क्या है। Sentence is actually group of words. आपने बचपन में भी पढ़ा होगा, आज तक पढ़ते आ रहे होंगे, ग्रुप ऑफ वर्ड्स जिसके कुछ फंडामेंटल रूल्स होते हैं जो कि हम पढ़ेंगे इसमें आगे। जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है ना, उनको हम सेंटेंसेस कहते हैं, but they should make a complete sense. ये नहीं कि मतलब कुछ भी ग्रुप बना दिया वर्ड्स का, वो सेंटेंस नहीं हो सकता, ठीक है। तो आपको समझ आ गया, group of words that makes a complete sense is called as sentence, जो हम पढ़ते आ रहे हैं बचपन से। बट यहाँ पर क्या होता है कि आपको ये भी याद रखना है कि एक्सक्लेमेशन पॉइंट कहाँ पे लगता है, जो है क्वेश्चन मार्क कहाँ पे लगता है, उसके बाद जो है फुल स्टॉप कहाँ पे लगता है, ये सब आपको पता होना चाहिए, जो कि हम इस वीडियो में समझेंगे। ओके, सो सबसे पहले तो सेंटेंसेस की फोर टाइप्स कौन-कौन सी हैं जो हमें इम्पोर्टेंट है पढ़ने के लिए, तो वो आपके सामने है स्क्रीन में। Declarative sentence, imperative sentence, interrogative sentence और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। अब थोड़ा हम इनको डिटेल में पढ़ते हैं कि ये सब होते क्या हैं। अच्छा, what is a declarative sentence? Declarative sentence simply makes a statement और एक्सप्रेसेस एन ओपिनियन। Declarative sentence एक स्टेटमेंट बोल देता है, सिंपल कोई स्टेटमेंट जिसमें हम बोलते हैं उसको हम क्या कहते हैं, डिक्लेरेटिव सेंटेंस। अच्छा, अगर दूसरी जो है स्टेटमेंट वर्ड्स में कहा जाए तो ये एक डिक्लेरेशन दे देता है सीधे, मतलब कुछ सेंटेंस डिक्लेयर कर दिया जी, मतलब बोल दिया कोई सेंटेंस कि इस तरह से कोई स्टेटमेंट को डिक्लेयर करना, सिंपल आप समझें, तो उसको हम क्या कहते हैं, डिक्लेरेटिव सेंटेंस। अच्छा, ये काइंड ऑफ सेंटेंस किससे एंड होता है, पीरियड से। पीरियड, पीरियड हम किसको कहते हैं, फुल स्टॉप को हम पीरियड भी कहते हैं, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखनी है, पीरियड मतलब जिसको आप फुल स्टॉप बोलते होंगे या पॉइंट बोलते होंगे, ठीक है।
अच्छा, examples of this, uh, sentence type are follows, ठीक है। यहाँ पर जो है दो एग्जांपल्स देख सकते हैं आप यहाँ पे। I want to be a good writer, मैं एक अच्छा राइटर बनना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैंने क्या दे दिया यहाँ पर, एक सिंपली स्टेटमेंट बताई या फिर कुछ मतलब हाँ स्टेटमेंट यहाँ पर मैंने दी, ठीक है। तो इस ये क्या हो गया, डिक्लेरेटिव सेंटेंस, याद रखना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर my friend is really a good writer, मेरा जो फ्रेंड है वो एक अच्छा राइटर है। यहाँ पर भी मैंने एक बात कह दी, ठीक है, एक ओपिनियन कह दिया मैंने, मतलब ओपिनियन दे दिया ना। देखिए मैंने कहा था आपको कि ये जो है एक एक्सप्रेस करता है एक ओपिनियन भी, तो यहाँ पर मैंने क्या दिया अपने फ्रेंड के बारे में, मैंने एक ओपिनियन दिया कि he is a good writer, okay. अच्छा, आई एम श्योर कि आप लोगों को जो है डिक्लेरेशन, डिक्लेरेटिव सेंटेंस जो है समझ में आया होगा, आई होप सो। आगे चलते हैं, अब देखते हैं इम्पेरेटिव सेंटेंस क्या होता है। An imperative sentence gives a commands और मेक्स अ रिक्वेस्ट। सिंपल याद रखने, कमांड देता है या फिर कोई रिक्वेस्ट बनाता है। ये जो है ज़्यादातर यूजुअली कहाँ किससे एंड होता है, पीरियड से, यानी कि फुल स्टॉप से। लेकिन कभी-कभी, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, ये एक्सक्लेमेशन पॉइंट से, वो कुछ सर्कमस्टांसेस पे डिपेंड करता है कि कभी-कभी कैसे आता है। यहाँ पर एग्जांपल्स दी हैं आपके सामने, कहाँ पर जो है पॉइंट्स में आता है, कहाँ पर एक्सक्लेमेशन मार्क आता है। प्लीज़ सिट डाउन, यहाँ पर आई, अ, यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे एक सिंपली किसी को जो है रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज़ सिट डाउन। तो यहाँ पर जो है I need you to sit down now, ये क्या हुआ, ये एक सडनली मैंने कह दिया एक बात, ठीक है। तो इसके सामने क्या लगता है, एक्सक्लेमेशन मार्क ज़रूरी लगता है, ठीक है। इंटेरोगेटिव सेंटेंस क्या होता है, आप याद रखना, जिसमें क्वेश्चन हो, मतलब जो क्वेश्चन पूछता हो वो क्या कर, उसको हम क्या कहते हैं, इंटेरोगेटिव सेंटेंस। अच्छा, ये टाइप ऑफ सेंटेंस जो है ये हमें मतलब ऑफनली किससे बिगिन स्टार्ट होता है, हु से, व्हाट से, वर से, व्हेन से, वाई से, हाउ से और डू से, एंड हमेशा जो है ये एंड किससे होता है, क्वेश्चन मार्क। याद रखना क्वेश्चन मार्क जो है इसमें ज़रूरी है। हम जब नेक्स्ट जो वीडियो है उसमें हम प्रैक्टिस जब करेंगे क्वेश्चंस की तो वहाँ पर ये आपको ज़रूर काम आएंगे, ठीक है। तो आई एम श्योर कि आप लोगों को ये समझ में आ रहा होगा, बहुत ईजी है, आपने पहले भी पढ़ा हुआ है। देखिए हम यहाँ पर एग्जांपल्स देख लेते हैं। When are you going to turn in your writing assignment, ठीक है, आप अपना असाइनमेंट जो है वो कब लिख रहे हो, ठीक है। तो ये क्या है, व्हेन से स्टार्ट हो रहा है, तो हमने इतना नहीं देखना है, हमने सिंपली देखना है कि क्वेश्चन पूछ रहा है कि नहीं देख पूछ रहा है, है ना। तो क्वेश्चन पूछ रहा है ना, तो ये क्या हो गया, कौन सा सेंटेंस हो गया, इंटेरोगेटिव सेंटेंस हो गया। नीचे देखिए, do you know what the weather will be tomorrow, क्या क्या आपको पता है कल कैसा वेदर होगा, ठीक है। तो ये भी क्या कर रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है ना, तो ये भी इंटेरोगेटिव सेंटेंस हो गया आपका, ठीक है।
नेक्स्ट बात करते हैं हम अब एक्सक्लामेटरी सेंटेंस। एक्सक्लामेटरी सेंटेंस क्या होता है? एक्सक्लामेटरी सेंटेंस जो होता है वो एक ग्रेट इमोशन दिखाता है, जैसे एक्साइटमेंट, सरप्राइज, हैप्पीनेस या एंगर। और ये हमेशा एक्सक्लामेशन पॉइंट से एंड होता है। किससे एंड होता है? एक्सक्लामेशन पॉइंट, यानी कि एक्सक्लामेशन पॉइंट यानी ये, इससे हमेशा एंड होता है। एग्जाम्पल्स देखिए इसकी। It's too dangerous to climb the mountain. Mountain पे चढ़ना बहुत मुश्किल है, ठीक है। तो ये क्या है? ये एक, जैसे कि ये एक मतलब क्या है, ये एक्सक्लामेटरी सेंटेंस है। क्यों है? क्योंकि यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं? डेंजर की बात कर रहे हैं ना। तो अचानक से हमें मतलब जो है ये एक ग्रेट सरप्राइज़ कह सकते हैं हम इसको। तो इसलिए ये क्या हो गया आपका एक्सक्लामेटरी सेंटेंस। देखिए यहाँ पर दूसरा जो एग्जांपल है, I got an A on my book report, मुझे ए मिला, ठीक है। तो ये क्या है? हैप्पीनेस, ठीक है, ये हैप्पीनेस की बात हो रही है यहाँ पे। तो इसके साथ भी क्या लगता है? एक्सक्लेमेशन मार्क, ओके। तो एक सेकेंड, यहाँ पर क्या लगता है? एक्सक्लेमेशन मार्क, और इनको बोलते क्या है हम? एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। Thank you very much for watching. एक ही वीडियो बचा है, उसको भी हम कंप्लीट कर देंगे आने वाली वीडियो में। तो आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। Thank you so much for watching. I will see you in the next sentence video.